Hello friends, welcome to diplomawithsonu. आज हम लोग बात करने वाले हैं management का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में। हम लोग का दो चैप्टर हो चुका है, वो दोनों चैप्टर से कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कर लेंगे और जहाँ तक जितना ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करेंगे मैनेज इस लेक्चर में। सो, जो भी इस वीडियो में न्यू मेंबर जुड़े हैं प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि कोई भी आपको एस बी टी रिलेटेड नोटिफिकेशन या एस बी टी रिलेटेड सिलेबस के अनुसार सिविल ऑल ब्रांचेज का आपका यहाँ पे स्टडी मटेरियल्स मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम और फेसबुक का, वहाँ से आप लोग जुड़ सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं हम लोग सबसे फर्स्ट जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है management का, उससे कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, उसके द्वारा क्या है। तो देखिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो क्या बोला जा रहा है कि which term best describe the process obtaining, deploying, utilizing a variety essential resource to contribute to an organization success. इनमें से कौन सा ऐसा जो यहाँ पे बताया जा रहा है प्लानिंग है या ऑर्गेनाइजिंग है या स्टाफिंग है कि management है कि जिसको हम लोग प्रोसेस ऑफ ऑब्टेनिंग, डिप्लॉइंग या यूटिलाइजिंग करने में उसका हेल्प लेते हैं। तो देखिए कौन सा टर्म डिस्क्राइब करता है ऑब्टेनिंग, डिप्लॉइंग और utilising of variety essential resources के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस में कंट्रीब्यूट कर सकता है, हेल्प करता है। तो देखिए इसमें जो करेक्ट आंसर है, आंसर है हमारा वो है management. डी ऑप्शन हम लोग का यहाँ पे करेक्ट होगा, management. Management ही क्या है कि यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। सो, अगला हम लोग ऑब्जेक्टिव देखते हैं कि अगला ऑब्जेक्टिव क्या बोला जा रहा है। Which title is given to an individual who is in charge of and coordinate the activities of the group of employee engaged in related activities within a unit of an organization. इनमें से कौन सा ऐसा टाइटल है जिसका इस्तेमाल हम लोग एक इंडिविजुअल के लिए करते हैं कि जिसको हमको किसी एम्प्लॉय के लिए यूज किया जाता है कि जो एक रिलेटेड एक्टिविटीज़ में वो एम्प्लॉय कनेक्टेड है। तो ये कौन सा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा? तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हमारा है वो है मैनेजर। मैनेजर ही एक ऐसा टाइटल होता है, एक ऐसा इंडिविजुअल मेंबर होता है कि जो जुड़ा होता है ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज से और इंगेज होता है बहुत सारे एक्टिविटीज़ में जो कि यूनिट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन से का बहुत सारे एक्टिविटीज़ को काम करता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके बाद है थर्ड क्वेश्चन हमारा कि which management function involves setting goals and objective and creating a specific plans for completing them. इनमें से कौन सा ऐसा management फंक्शन है जो हम लोग सेट करते हैं किसी गोल्स को, ऑब्जेक्टिव को या स्पेसिफिक प्लान्स को करने के लिए। तो स्पेसिफिक प्लान्स को करने के लिए ये इस सब में से management फंक्शन ये चारों है। तो इनमें से हम लोग ए ऑप्शन को करते हैं जो कि है प्लानिंग। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का होगा प्लानिंग। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन समझ लीजिएगा फ्रेंड, प्लानिंग है हमारा करेक्ट ऑप्शन, प्लानिंग। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का ए हो गया। थ्री नंबर क्वेश्चन में ए करेक्ट ऑप्शन है हमारा। इसके आगे हम लोग फोर्थ को देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, which level of management is responsible for establishing a vision for और the organisation, developing broad plans, strategic and directing subordinate managers. इनमें से कौन सा ऐसा लेवल रिस्पॉन्सिबल होता है किसी ऑर्गेनाइजेशन का डेवलप करने में या उसका प्लान्स को बनाने में या ऑर्गेनाइज करने में या सबऑर्डिनेट मैनेजर्स को चुनने में। तो इनमें से कौन सा ऐसा मेंबर रिस्पॉन्सिबल है, कौन सा ऐसा लेवल रिस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट लेवल मैनेजर करेक्ट होगा कि मिडिल मैनेजर या एग्जीक्यूटिव मैनेजर या सेकंड मैनेजर। इसमें जो करेक्ट ऑप्शन हमारा है वो है सी, एग्जीक्यूटिव मैनेजर रिस्पॉन्सिबल होता है किसी भी डेवलपिंग प्लान स्ट्रेटजी को करने के लिए या डायरेक्टिंग सबऑर्डिनेट मैनेजर को, यानी सबऑर्डिनेट को काम के लिए बोलने के लिए या सबऑर्डिनेट को कहाँ पे काम करवाना है, उससे क्या काम करवाना है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके बाद आता है फिफ्थ नंबर हम लोग का question, which level of management is responsible for implementing programs. यहाँ पे देखिए पिछले वाले वहाँ पे क्या बोला जा रहा था कि हम लोग को कहाँ पे काम करवाना है उसके लिए वहाँ पे लेवल ऑफ management को हम लोग चेक कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा लेवल ऑफ management है कि जिसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं इम्प्लीमेंटिंग करने के लिए प्रोग्राम्स का, प्रोग्राम्स का इम्प्लीमेंट करने के लिए to carry out the broader objective of an organisation set by executive. जो एग्जीक्यूटिव के द्वारा सेट होता है वो प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करवाता है कौन, तो इम्प्लीमेंट जो करवाता है यहाँ पे फ्रेंड वो इम्प्लीमेंट कराता है मिडिल मैनेजर। जो भी प्रोग्राम सेट कराया जाता है एग्जीक्यूटिव मैनेजर्स के द्वारा, एग्जीक्यूटिव के द्वारा, तो वो सेट करवाने के बाद फॉलो करवाता है कौन, तो वो करवाता है मिडिल मैनेजर। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का है बी। इसके बाद सिक्स नंबर जो क्वेश्चन है हम लोग का, which management principle states that each individual should report to only one boss to in order to avoid conflict और कंफ्यूजन। इनमें से कौन सा ऐसा management होते हैं कि जो बोलते हैं कि एक ही बॉस हो, और किसके लिए? तो अवॉइड करने के लिए कॉन्फ्लिक्ट और कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए। तो इनमें से कौन सा ऐसा है कि जो एक ही ऑर्डर को देता है, एक ही बॉस को मानता है? तो इनमें से जो यूनिटी ऑफ कमांड होता है, यूनिटी ऑफ कमांड ही एक ऐसा है सिस्टम जो वन बॉस के द्वारा दिया जाता है। वन बॉस सिस्टम में यूनिटी ऑफ कमांड होता है जिसके द्वारा हम लोग अवॉइड करते हैं कॉन्फ्लिक्ट को और कंफ्यूजन को। इसके बाद हम लोग देखते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है कि which management principle states that orders and instruction should flow down from top to bottom और from a higher level manager to lower one. इनमें से कौन सा ऐसा है कि जो बोलता है पावर जो हो, ऑर्डर जो हो, टॉप से बॉटम आए? तो इनमें से ये चेन ऑफ कमांड ही है जो बताता है कि पावर कैसे आ रहा है, तो टॉप टू बॉटम आ रहा है। यानी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का होगा वो होगा बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा। ठीक है फ्रेंड, बी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद देखिए क्या manager who possesses knowledge of the process, equipment and potential problems of an industry would possesses what types of management skill. ऐसा कौन सा management जो होता है जो पोजेस करता है नॉलेज ऑफ प्रोसेस के बारे में, तो इसमें और जो इक्विपमेंट के बारे में, पोटेंशियल ऑफ प्रॉब्लम्स के बारे में और इंडस्ट्री का जो भी प्रॉब्लम होगा उसको समाधान करने के लिए कोई वो अपना एडवाइस देगा। तो ये कौन सा यहाँ पर मैनेजर काम करता है? तो यहाँ पे मैनेजर का वो कौन सा मैनेजर होता है? तो ए ऑप्शन करेक्ट हमारा जो कि है टेक्निकल। यहाँ पे टेक्निकल मैनेजर ही करेक्ट ऑप्शन होगा। टेक्निकल मैनेजर ही हम लोग को हेल्प करता है जानने में, इक्विपमेंट के बारे में जानने में और पोटेंशियल प्रॉब्लम्स के बारे में जानने में। इसके बाद आता है नाइन्थ नंबर क्वेश्चन जो कि है कि the ability of a manager, the ability of a manager to interface and work effectively with the individuals of group is descriptive of what type of management skill. ऐसा कौन सा एबिलिटी ऑफ मैनेजर होता है जो इंटरफेस करता है वर्क को इफिशियंटली करने में या ग्रुप को एक डिस्क्रिप्टिव management स्किल को देने में। तो इनमें से इंटरपर्सनल जो एबिलिटी होता है मैनेजर का, इंटरपर्सनल यानी सी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट होगा, जो उसको हेल्प करता है वर्क को इफेक्टिवली करने में और इंडिविजुअल्स को ग्रुपिंग करने में। इसके बाद जो होता है by exceeding the monthly marketing budget set for a company a manager would fail to meet which type of performance measure. अगर हम लोग एक्सीड करते हैं मंथली मार्केटिंग बजट को तो मैनेजर किस चीज़ में फेल हो सकता है, किस परफॉर्मेंस में फेल हो सकता है। तो टेन नंबर जो क्वेश्चन हमारा इसमें कॉस्ट एंड बजट कंट्रोल में फेल हो जाएगा, वो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है हमारा, सी ऑप्शन करेक्ट है, कॉस्ट एंड बजट में वो फेल हो जाता है।
इसके बाद आता है बात if a manager leads a team to exceed their monthly goal of client, which type of performance results have they attended. तो इनमें करेक्ट ऑप्शन जो हमारा है वो है क्वांटिटी। अगर मैनेजर लीड करे क्या कि अगर एक्सीड कर दे monthly goal of new clients को, तो इनमें से कौन सा परफॉर्मेंस पे वो असर पड़ेगा, रिजल्ट पड़ेगा, तो वो होगा क्वांटिटी पे असर पड़ेगा। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमारा है A. For a manager be which should take priority the job task और the employ performing the job. कौन सा ऐसा मैनेजर होगा जो इनमें प्रायोरिटी देगा जॉब टास्क को और एम्प्लॉय परफॉर्मिंग को? तो the job task always takes priority over employee या employee always takes priority over the job task. तो इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन है, यहाँ पे पढ़ के हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो करेक्ट ऑप्शन हमारा होता है वो होता है सी। करेक्ट ऑप्शन हमारा सी होगा, क्योंकि देखिए कि neither a manager should balance interest in the job task with the needs of the employee performing the job. ये ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा। किसी मैनेजर को नहीं तो उसको बैलेंस करना चाहिए इंटरेस्ट इन जॉब टास्क के बारे में, और नहीं तो उसको with the needs of the employee, needs of the employee से उसको नहीं समझौता करना चाहिए, नहीं तो जॉब टास्क से। फिर आता है थर्टी नंबर क्वेश्चन जो कि है economic uncertainty, regulatory requirement and new computers are example of what type of factors that affect managers. Economic uncertainty, economic जो अनसर्टेनिटी है या रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट या न्यू कंप्यूटर्स का जो ये रिक्वायरमेंट है, तो किस टाइप ऑफ फैक्टर्स अफेक्ट करता है मैनेजर्स को, तो ये मैनेजर्स को कैसे अफेक्ट करता है, तो ये एक्सटर्नल फैक्टर के रूप में अफेक्ट करता है। यहाँ डी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। Which management function includes measuring results, comparing results to expectation and taking corrective action. इनमें से कौन सा ऐसा management इन्वॉल्व करता है मेजरिंग रिजल्ट के बारे में और कंपेयर करता है एक्सेप्शन में जो कॉरेक्टिव एक्शन के लिए जिम्मेदार होता है, कॉरेक्टिव एक्शन को लेने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो होता है कंट्रोलिंग। अगर हम लोग कंट्रोलिंग पर फोकस कर लें तो ये सभी चीज़ को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, करेक्ट ऑप्शन को ले सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, रिजल्ट्स को कंपेयर कर सकते हैं अपने एक्सेप्शन केसेस में। इसके बाद हम लोग फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है। Which type of issue are first level managers routine routinely influenced by. इनमें से कौन सा ऐसा इश्यू है जो first type of manager routinely influenced होता है, मतलब हमेशा उसको मिलता है, तो ये शॉर्ट रेंज इश्यू आता है। बी ऑप्शन करेक्ट है, शॉर्ट रेंज इश्यू जो होता है वो फर्स्ट लेवल मैनेजर्स के द्वारा बार बार मिलता है। इसके बाद हम लोग सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है। तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में which of the following characters characterize a manager as being effective. इनमें से कौन सा ऐसा बताता है कि कोई मैनेजर इफेक्टिव है।
कैरेक्टर कौन सा ऐसा बताता है कि मैनेजर इफेक्टिव है? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग सिर्फ बोलेंगे तो वो करेक्ट ऑप्शन हमारा है दे आकी अचीव देयर गोल्स। अगर वो अपने गोल्स को अचीव करते हैं तो वहाँ पे मैनेजर का काम हो जाएगा बीइंग इफेक्टिव। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा। इसके बाद सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है कि which of the following characterize a manager as being efficient. तीन में से कौन सा ऐसा कैरेक्टराइजेशन है जो मैनेजर्स को बताता है कि ये एफिशिएंट है? They interview, select and train people who are most suitable to fill open jobs. तो डी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट होगा कि क्या कि कोई मैनेजर कैसे इफिशियंट बन सकता है, तो वो इंटरव्यू करेंगे, सिलेक्ट होंगे, ट्रेन पीपल, पीपल को ट्रेन करेंगे और क्या कि सुटेबल जॉब पे फिर ओपन करेंगे जॉब्स के लिए। तो ये सब कैरेक्टराइजेशन होते हैं बीइंग इफिशियंट के लिए। इसके बाद आता है which management principle states that work should be divided so that each person will perform a specialized portion. इनमें से कौन सा ऐसा प्रिंसिपल है जो बताता है कि वर्क को डिवाइड करना चाहिए हर एक पर्सन में और उसको परफॉर्म करना चाहिए स्पेशलाइज्ड पोर्शन के अनुसार कि कौन सा मेंबर स्पेशलाइज्ड है किस पार्ट में। तो ये management प्रिंसिपल क्या होता है? तो ये डिवीजन ऑफ वर्क में जो प्रिंसिपल आता है डिवीजन ऑफ वर्क के लिए, तो वो बताता है कि हम लोग कैसे डिवाइड कर सकते हैं वर्क को और स्पेशलाइज्ड पोर्शन के द्वारा हम लोग करवा सकते हैं। यहाँ पे ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है जो कि है डिवीजन ऑफ वर्क। तो ये ऑप्शन हम लोग का करेक्ट यहाँ पे होगा डिवीजन ऑफ वर्क। इसके बाद हम लोग देखते हैं what to measure end result are manager seeking on daily basis. इनमें से कौन सा ऐसा दो major result, major end result है जो मैनेजर्स को डेली बेसिस पे किए देखा जाता है? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमारा है प्रोडक्ट और सर्विस को। मैनेजर्स को हमेशा देखा जाता है प्रोडक्ट और सर्विसेज को डेली बेसिस पे। यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है हमारा प्रोडक्ट और सर्विसेज। इसके बाद आता है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन जो कि बोला जा रहा है in management the various roles that managers are called on to perform are defined in which process. कितना सारा रोल जो होता है management का तो किस प्रोसेस में बताया जाता है कि उसका क्या रोल है मैनेजर्स का, तो उसका रोल management प्रोसेस में बताया जाता है। ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, management प्रोसेस में मैनेजर्स का रोल्स बताया जाता है। फिर आता है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन जो कि बोला जा रहा है which type of manager are responsible for reporting to middle managers. इनमें से कौन सा ऐसा मैनेजर होते हैं जो इसका रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि वो रिपोर्ट करें अपने मिडिल मैनेजर को। तो मिडिल मैनेजर को रिपोर्ट करने के लिए हम लोग को मैनेजर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, यानी बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, मैनेजर रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। इसके बाद आता है हम लोग का ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन कि which part of the management process includes measuring results, comparing results, exception and taking corrective. ये पीछे वाले क्वेश्चन से हम लोग का यहाँ पे मैच कर रहा है, इसमें कंट्रोलिंग ऑप्शन हम लोग का सही होगा, डी ऑप्शन सही होगा। कंट्रोलिंग, कंट्रोलिंग ऑप्शन हम लोग का सही है। पीछे वाला क्वेश्चन रिपीट किया है, इस चलते इसको पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। Which influential thought leader is known as known for his common sense approach to self improvement as demonstrated through the book he authored How to Win Friends and Influence People. इनमें से कौन सा ऐसा लीडर होते हैं कि जो अप्रोच किए थे सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए और डिमॉन्स्ट्रेशन, डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए ये डेमोन्स्ट्रेट किए थे एक बुक को जो इसका ऑथर था How to Win Friends and Influence People, ये नाम था उसका पूरा बुक का, How to Win Friends and Influence People. तो ट्वेंटी थ्री ऑप्शन का हम लोग का करेक्ट ऑप्शन होंगे डेल कार्नेगी। डेल कार्नेगी हम लोग का करेक्ट ऑप्शन है, डेल कार्नेगी। यही ऑथर थे जो एक बुक लिखे थे जिसका नाम था How to Win and Influence People, जो इन्फ्लुएंस करता है एक लीडर के रूप में, एक कॉमन सेंस जो सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए ये हेल्प करता है। यानी ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, डेल कार्नेगी। ध्यान दीजिएगा, डेल कार्नेगी लिखे थे How to Win Friends and Influence People. इसके बाद आता है which influential thought leader is known as the father of scientific, scientific management. तो इनमें से कौन सा ऐसा इन्फ्लुएंसर थे, इन्फ्लुएंशियल जो थॉट सोचें कि लीडर क्या है कि is known as the father of scientific management, कि कोई भी लीडर किसके द्वारा साइंटिफिक management किसको हम लोग बोल रहे हैं। तो इसके अनुसार अगर बात किया जाए तो ये हम लोग का फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर थे जो लीडर के बारे में ये बोले थे, इन्फ्लुएंस किए थे कि इनको फादर ऑफ साइंटिफिक management बोला जा रहा है। तो वो इन्फ्लुएंसर ये थे तो फ्रेडरिक, फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर, यानी बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है। यहाँ पे Frederick W Taylor correct option होंगे, फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अब बात आता है the term core competency was coined by which of the following influential business thinkers. तो यहाँ पे कोर कॉम्पिटेंसी ये वर्ड, ये टर्म किस इन्फ्लुएंशियल बिजनेस थिंकर्स के द्वारा बताया गया था? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमारा है, वो करेक्ट ऑप्शन होगा सी के प्रहलाद, प्रहलाद, सी के प्रहलाद के द्वारा, प्रहलाद के द्वारा ये हम लोग को बताया गया था कि कोर कॉम्पिटेंसी के बारे में बताया गया था सी के, सी के प्रहलाद, प्रहलाद, ठीक है।
प्रहलाद। ये हम लोग को बताए थे, ये इन्फ्लुएंसर हम लोग को बताए थे कोर कॉम्पिटेंसी के बारे में। इसके बाद बात आता है अगला ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन को, जो कि हम लोग देखते हैं, which influential thought leader is known as known for his theory of organisational forms. तो इनमें से कौन सा इन्फ्लुएंसर थे जो जाने जाते हैं अपना थ्योरी ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल फॉर्म्स के लिए? तो ये थे Henry Mint Mintzberg. C option correct है हम लोग का, हेनरी मिंटेजबर्ग, सी ऑप्शन। ठीक है, ये फ्रेंड ये करेक्ट ऑप्शन है हमारा हेनरी मिंटेजबर्ग, ये इन्हीं को जाना जाता है ऑर्गेनाइजेशनल फॉर्म्स के लिए लीडर के रूप में। ठीक है, तो ये ट्वेंटी सिक्स नंबर हम लोग का क्वेश्चन था। इसके बाद हम लोग और भी क्वेश्चन को देखेंगे। अब यहाँ से आगे देखिए फ्रेंड, हम लोग स्टार्ट करते हैं और भी क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो है, जो बोला जा रहा है कि the practice of management written by, practice of management जो होता है वो किसके द्वारा लिखा गया था? पीटर एफ डर्कर या बी ऑप्शन टेरी या लुइस एलन या हेनरी फ्योल, इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? तो इनमें से देखिए फ्रेंड, ये ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, पीटर एफ डर्कर के द्वारा प्रैक्टिस ऑफ management को लिखा गया था, पीटर एफ डर्कर के द्वारा। ये देखिए कितना से कितना के बीच में लिखा गया था फ्रेंड, तो ये उन्नीस सौ नौ से लेके उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नौ से लेके दो हज़ार पाँच के बीच में ये लिखा गया था पीटर एफ डर्कर के द्वारा प्रैक्टिस ऑफ management को। और इसके बाद हम लोग और भी क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं सब। और इसके बाद सेकंड क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन उधर हो गया फ्रेंड, तो ये ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी एट है ये। ठीक है, तो आप टू नंबर रही क्वेश्चन समझिए, इसके आगे आप लोग हम नंबरिंग सिस्टम कर लीजिएगा अपने से। हम लोग स्टार्ट करते हैं और भी क्वेश्चन को। इसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन है जो कि बोला जा रहा है कि management is what a manager does, ये कौन कहे थे? Management is what a manager does, ये कौन कहे थे? तो ये फ्रेंड ये कहा गया था लुइस एलन के द्वारा। तो ये सी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, लुइस एलन। ठीक है फ्रेंड, तो लुइस एलन हम लोग का करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे है। Management is what a management manager does, तो ये हम लोग का लुइस अलेक्जेंडर एलन जिनका नाम था, पूरा नाम, यहाँ पे एलन का स्पेलिंग भी गलत दिया हुआ है फ्रेंड, ध्यान दीजिएगा। देखिए लुइस एलन हम लिख देते हैं, Louis Allen, Louis Alexander Allen इनका पूरा नाम था, अलेक्जेंडर एलन। ठीक है, एलन, एलन का स्पेलिंग यहाँ पे A A double L E N होता है, यहाँ पे ए एन लिखा गया है, चलते मिस्टेक नहीं समझिएगा। लुइस अलेक्जेंडर एलन नाम था इनका। और ये यहाँ पे यही क्या किए थे, management को डिफाइन किए था, what a manager does is called management, simply ये बोल रहे थे। ठीक है, तो यही यहाँ पे early stage of early work of management के रूप में यहाँ पे जाने जाते हैं। और management is what a manager does, तो ये लुइस एलन के नाम से जाना जाता है। लुइस एलन इस डिफिनेशन को दिए थे। The first man who advocate advocated the view and the and that the management should and can be taught is. तो फर्स्ट मैन कौन थे जो मैंने बताए थे कि advocated the view that the management should can be taught, should and can be taught. Management को होना चाहिए और पढ़ाना भी चाहिए, उसको बताना भी चाहिए कि management क्या होता है। तो फर्स्ट मैन जो advocate advocated the view that management should and can be taught is Henri Fayol, जो जाने जाते हैं उसका नाम था, उनका नाम था हेनरी फेयोल। यहाँ पे डी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, हेनरी फेयोल। हेनरी फेयोल ही हमारा करेक्ट ऑप्शन है, डी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है यहाँ पे, डी ऑप्शन। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे टिकट भी लग चुका है, देख लीजिए, डी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट है। इसके आगे हम लोग और भी क्वेश्चन को देखते हैं। The first women authority in management is, first woman authority, sorry friend, woman authority in management is, woman authority कौन थे फर्स्ट वुमेन अथॉरिटी? तो वो फर्स्ट वुमेन अथॉरिटी के नाम से जाने जाते हैं लुइस गिलबर्थ। लुइस गिलबर्थ जाने जाते हैं फर्स्ट वुमेन अथॉरिटी के नाम से। यहाँ पे बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, लुइस गिलबर्थ। लुइस गिलबर्थ जाने जाते हैं फर्स्ट वुमेन अथॉरिटी के नाम से। यही जो थे यही बताए थे क्या कि founder of modern industrial management के बारे में ये बताए थे। इसके आगे हम लोग और भी क्वेश्चन को देखते हैं। ये हम लोग का फोर्थ नंबर क्वेश्चन था। इसके आगे हम लोग देखते हैं फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का। फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा। इसके बाद फिफ्थ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। To manage is to forecast and plan, to organise, to compound, to coordinate and to control. This definition is was given by. ये डिफिनेशन किनके द्वारा दिया गया था? तो ये डिफिनेशन हम लोग का दिया गया था हेनरी फेयोल के, हेनरी फेयोल के द्वारा। यहाँ पे हेनरी फे, सिर्फ फेल लिखा है, हेनरी फेयो के द्वारा, Henri Fayol, sorry friend, Henri Fayol फे, यहाँ पे लिखा गया हेनरी फे, यही दिए थे ये डिफिनेशन को हेनरी फे, ये डिफिनेशन को ये दिए थे हेनरी फे। यहाँ पे बी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट होगा। तो जो to manage is to forecast and plan, to organise, to compound, to coordinate and to control, तो ये दिए थे हेनरी फे। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का बी ऑप्शन करेक्ट होगा, हेनरी फे। इसके बाद हम लोग और भी क्वेश्चन को देखते हैं।
क्लास नहीं।
तो जैसा कि अब सिक्स नंबर क्वेश्चन जो है फ्रेंड वो है Luther Gulick classify the function of management as. Luther Gulick जो क्लासीफाई किए थे फंक्शन ऑफ management को, तो किस प्रकार में क्लासीफाई किए थे? तो ये फुल फॉर्म यहाँ पे दिया हुआ है, इससे घबराना नहीं है। तो इसको मैं देखिए करेक्ट ऑप्शन जो हमारा है वो सी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, सी ऑप्शन करेक्ट है। इसमें जो फंक्शन दिया गया है देख लीजिए कि सी ऑप्शन हम लोग को कैसे करेक्ट है।
जो अब बताते हैं हम। सी ऑप्शन देखिए, सी ऑप्शन में जैसा कि आप लोग देखे होंगे कि सबसे फर्स्ट में है पी। पी मीन्स होता है प्लानिंग। पी मतलब क्या कि प्लानिंग, कैसे हम लोग प्लान करते हैं। उसके बाद ओ से आता है ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं। उसके बाद आता है हम लोग का कि एस, एस मतलब स्टाफिंग, फिर डी, डी मतलब डायरेक्टिंग, सी मतलब कोऑर्डिनेटिंग, और मतलब रिपोर्टिंग, और उसके बाद हम लोग को आता है बी मतलब budgeting, which was first coined in paper. तो यही सब क्या था, सबसे फर्स्टली एडमिनिस्ट्रेशन management में सबसे पहला बताया गया था। तो यही जो लूथर गुलैक के द्वारा क्लासीफाई किया गया था फंक्शन ऑफ management के, तो ये इस टाइप में रहता है P O S D C O R B, post corb. Simply याद रखिए पोस्ट कॉर्ब। इससे आप लोग पूरा फंक्शन ऑफ management को याद कर सकते हैं, planning, organising, staffing, directing, coordinating, reporting, budgeting, तो ये पूरा आपको याद हो जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं और भी चीज़ों के बारे में, और भी सेवन नंबर जो क्वेश्चन है इसको देखते हैं। Management is the art of getting things done through and with an uniformly organised. तो management क्या है, एक आर्ट है। तो देखिए फ्रेंड, इसमें क्या बोला जा रहा है, management क्या है, एक आर्ट है जो यूनिफॉर्मली ऑर्गेनाइज होता है। तो ये कौन बोले थे, तो ये हम लोग को बोला गया था हरोल्ड कॉन्ज के द्वारा। हरोल्ड कॉन्ज यहाँ पे हम लोग का आंसर सही होगा। इसके बाद में आता है the era of scientific management. Scientific management कितना से कितना के बीच में होता है, तो साइंटिफिक management याद रखिएगा फ्रेंड 1880 से 1930 के बीच में होता है साइंटिफिक management. यहाँ पे ये ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा। Management is the art and science of decision making and leadership. Nine जो है ये क्वेश्चन में बोला जा रहा है management क्या है, एक आर्ट है साइंस का जिसमें डिसीजन मेकिंग और लीडरशिप के बारे में बताया जाता है। तो ये कौन बोले थे, तो ये हम लोग का बोला गया था डोनाल्ड जे कॉफ के द्वारा। डी यहाँ पे बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, Donald J Golf Kolff. The most popular management think of modern times is, most popular जो management थिंक करते हैं मॉडर्न टाइम्स का, तो वो कौन है, तो वो है मारी, मैरी पॉकेट, मैरी पॉकेट। यहाँ पे ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, मैरी पॉकेट। इसके आगे हम लोग देखते हैं, तो इसके बाद है इलेवन नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, जो कि बोला जाता है कि father of principal management, father of principal management कौन थे, तो ये फादर ऑफ प्रिंसिपल management जो हमारा थे वो हैं हेनरी फ्योल। हेनरी फ्योल क्या है, father of principal management. C option यहाँ पे करेक्ट है हमारा। इनका जो जन्म हुआ था 1841 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, ये भी ध्यान रखिएगा, ये बॉर्न हुए थे 1841 ईस्वी में। इसके बाद आता है pioneer of human relation. Pioneer of human relation के नाम से जाना जाते हैं एल्टन मायो। एल्टन मायो क्या जाने जाते हैं, पॉइनर ऑफ ह्यूमन रिलेशन के नाम से जाने जाते हैं। इसके बाद आता है थर्टी नंबर क्वेश्चन जो कि है management and administration are. Management और एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, सेम है, डिफरेंट है, या partly same and partially different. तो ये सी ऑप्शन करेक्ट है हमारा, partially same and partially different.
इसके बाद फोर्टीन नंबर जो क्वेश्चन है वो है esprit de corps. Esprit de corps जो थे, स्प्रिट द कॉप्स का मतलब क्या होता है? ये fourteen law of principle, fourteen law of Henri Fayol में इसका जिक्र है, स्प्रिट द कॉप्स का जिक्र है। स्प्रिट द कॉप्स का मतलब क्या होता है? तो स्प्रिट द कॉप्स का मतलब होता है स्ट्रेंथ को इग्नाइट करना, यूनाइट करना। स्ट्रेंथ को क्या यूनाइट करना, मतलब union of union is strength, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है, यूनियन इज स्ट्रेंथ। इसके बाद आता है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन जो कि है Henri Fayol laid down. Henri Fayol क्या दिए, कितना प्रिंसिपल दिए? Laid down twelve principle, fourteen principle. तो हेनरी फ्योल क्या दिए थे? फोर्टीन प्रिंसिपल दिए थे। सी ऑप्शन यहाँ पे हम लोग को करेक्ट है। अब अगला सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन हमारा friend, F W Taylor is associated with. F W Taylor किसके द्वारा कनेक्टेड हैं? तो एफ डब्ल्यू टेलर जो हैं वो साइंटिफिक Management के द्वारा कनेक्टेड होते हैं। F W Taylor, F W Taylor scientific management से कनेक्टेड हैं। तो एफ डब्ल्यू टेलर, टेलर यहाँ पे क्या होगा? ए ऑप्शन हम लोग को करेक्ट होगा, साइंटिफिक Management. इसके बाद सेवेंटी नंबर जो क्वेश्चन है कि fill in the blanks function is regarded as the essence of management. Fill in the blanks में कौन सा ऐसा फंक्शन होगा जो रिगार्ड करता है इसेंस ऑफ Management में? तो हमारा कोऑर्डिनेशन होता है फंक्शन जो रिगार्डेड होता है इसेंस ऑफ Management में। इसका मतलब होता है सेंटेंस इंप्लॉइज कोऑर्डिनेशन अफेक्ट क्या करता है? ऑल फंक्शन के लिए अफेक्ट करता है। यानी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो हमारा है, करेक्ट ऑप्शन सेवनटीन का कितना हो जाएगा फ्रेंड? वो हो जाएगा कोऑर्डिनेशन हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन। इसके बाद Henri Fayol was French. Henri Fayol क्या थे कि बास फ्रेंच, फ्रेंच क्या थे? एक्टर थे, मैनेजर थे, राइटर थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे। तो फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट थे। अब देखिए फ्रेंड अगला जो क्वेश्चन हमारा नाइनटीन नंबर, वो क्या बोला जाता है कि principle of management was contributed by. Principle of management किसके द्वारा कंट्रीब्यूट किया गया था, किसके द्वारा बनाया गया था, किसके हेल्प के द्वारा बनाया गया था? तो यहाँ पे हेनरी फ्योल, हेनरी फ्योल यहाँ पे एन आर वाई, ठीक है, हेनरी फ्योल करेक्ट ऑप्शन होगा, लेकिन एन आर वाई स्पेलिंग सही है, Henri Fayol H E N R Y, ठीक है, हेनरी फ्योल आगे में ही हमसे एक मिस्टेक हुआ था, वहाँ पे हेनरी फ्योल लिखा था, तो वहाँ पे आप लोग मैनेज कर लीजिएगा हेनरी फ्योल, हेनरी फ्योल, ठीक है, हेनरी फ्योल यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमारा है। इसके बाद ट्वेंटी नंबर जो क्वेश्चन है, control system of an organisation has no influence over. Control system के पास में किस चीज़ का नो इन्फ्लुएंस है? तो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट का उसके पास में कोई पावर नहीं है, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट यानी बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा हमारा, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट। इसके बाद हम लोग ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। अब देखिए फ्रेंड अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, जो कि बोला जाता है the chain of command from the highest authority to lowest और level in the organisation is. तो इसका चेन ऑफ कमांड कैसे होता है? तो चेन ऑफ कमांड जो इसका होता है वो स्केलर चेन के रूप में होता है, यानी डी ऑप्शन हम लोग का यहाँ पे करेक्ट होगा, स्केलर चेन के रूप में होता है, डी ऑप्शन यहाँ पे हम लोग का करेक्ट है।
चेन ऑफ कमांड कैसे होता है? स्केलर चेन के रूप में होता है, जब हायर अथॉरिटी से लोअर अथॉरिटी तक आता है। फिर आता है general and industrial management was written by. General and industrial management जो होता है वो किसके द्वारा लिखा गया था? तो हेनरी फ्योल के द्वारा लिखा गया था। यहाँ पे हेनरी फ्योल के जगह पे हेनरी फ्योल नाम रख लीजिएगा, यहाँ पे बार बार मिस्टेक कर रहा है। डी ऑप्शन यहाँ पे हम लोग को करेक्ट है, हेनरी फ्योल। स्पेलिंग सुधार लीजिएगा, H E N R Y Henri Fayol, F A Y O L, ठीक है, F A Y O L, Henri Fayol. Henri Fayol के द्वारा इंडस्ट्रियल Management और जनरल एंड इंडस्ट्रियल Management को लिखा गया था। 23 नंबर क्वेश्चन है, study of the movement of both workers and the machine to eliminate wasteful management is. तो ऐसा कौन सा स्टडी जिसमें manage movement of both worker और मशीन को लिया जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं मोशन स्टडी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट है, motion study, C option correct होगा। इसके बाद हम लोग का अगला क्वेश्चन है वो है 24 नंबर क्वेश्चन, जो कि है कि Henri Fayol concentrated on. Henri Fayol किस चीज़ पर कॉन्सेंट्रेट किए? तो वो था टॉप Management पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किए थे Henri Fayol. Top level management या टॉप Management पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किए थे, ये ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है। 25 नंबर क्वेश्चन है contingent plan to meet environment pressure is. Contingent plan कौन है कि जिसको हम लोग इन्वायरमेंट प्रेशर के लिए जानते हैं? तो वो है स्ट्रेटेजिक। कॉन्टिजेंट प्लान स्ट्रेटजी के रूप में हम लोग उसको जानते हैं कॉन्टिजेंट प्लान को। तो यही था कॉन्टिजेंसी के रूप में जिसको हम लोग बोल सकते हैं, तो वही था स्ट्रेटेजिक होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं contingent plan to meet environmental pressure is the strategic. तो यही इतना हम लोग 51 नंबर 51 क्वेश्चन इस लेक्चर में किए हैं। इसके अगले में और भी हम लोग क्वेश्चन को करेंगे, लेकिन इसमें हम लोग टोटल 51 ही क्वेश्चन तक रख देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा इस लेक्चर को आप लोग शेयर कीजिए, क्योंकि ऑल ब्रांचेज के लिए है ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। इसमें से पक्का है कि आपको 5 टू 10 क्वेश्चन एकदम कंफर्म है कि एस बी टी और एम एस बी टी सिलेबस में आना ही है। सो, इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिए and please do like share and subscribe this channel diplomawithsonu. Thank you all.